Hello friends, welcome back to my channel Anvesha's creativity. और आज मैं आपके साथ में शेयर करूंगी एक ऐसा प्लांट जो अगर आप अपने घर में रखते हैं तो ऐसा कहा जाता है कि सुख समृद्धि का है और पैसे को खींचने वाला प्लांट उसको माना जाता है। तो वही मैं आज आपके साथ में शेयर करूंगी। और ये है वो वाला प्लांट पॉट जो मैंने आपके साथ में अभी जल्दी में शेयर किया था। और इसके बाद में मैं आपको शेयर करूंगी कि गुलाब की प्रूनिंग किस तरीके से करें। और दूसरी चीज़ ये कि आपका बहुत पुराना अगर कोई गुलाब है, आपके मान लीजिए चार पाँच साल पुराना गुलाब है और वो अगर फूल नहीं दे रहा है या कम फूल दे रहा है तो उसको किस तरीके से हम ठीक कर सकते हैं या क्या फर्टिलाइज़र दें, किस तरीके से करें। तो इसके बाद वाला जो नेक्स्ट वीडियो आएगा वो आप ज़रूर देखें। तो चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ कि मैं किस प्लांट के बारे में बात कर रही हूँ। लेकिन हाँ, एक चीज़ और मैं दिखा रही थी कि आपको दिखेगा मेरे सारे ही प्लांट पॉट में जितना भी है वो सबकी मिट्टी सूखी है। वो क्यों, क्या कारण है? वो इसका ये कारण है कि मैंने कल सुबह में की थी गुड़ाई अपने सभी पौधों में और उसके बाद में मैंने पानी नहीं दिया है। अभी मैं एक दिन रखने के बाद में पानी दूंगी। और ये वाले में मैंने गुड़ाई नहीं की है क्योंकि इसी के साथ में मेरे को वीडियो आपके साथ में शेयर करना है। तो चलिए चलते हैं अपने उस प्लांट की तरफ। मैं बात कर रही हूँ इस वाले प्लांट की। इस प्लांट का नाम है jade plant और ये चाइनीज़ vastu के अनुसार इसको माना जाता है कि पैसे को खींचने वाला है। और ये एक सुकलेंट फैमिली से प्लांट है और बहुत ही प्यारा लगता है। ये आपने अपने घर में इंडोर लगाया है या आउटडोर लगाया है, बहुत हार्डी प्लांट है, किसी भी तरीके से ग्रो हो जाता है, किसी भी कंडीशन में ग्रो हो जाता है। और अगर आप उसको मनी अट्रैक्टिव प्लांट की तरह ना भी अपने घर में लगाएं तो आप इसको, इतना सुंदर प्लांट है, इसको अपने घर में ज़रूर लगाएं एज ए ग्रीनरी वाला प्लांट कह करके, क्योंकि इसको आप बोनसाई के रूप में भी लगा सकते हैं और प्लांट के रूप में भी लगा सकते हैं, गमले में भी लगा सकते हैं, क्यारी में भी लगा सकते हैं और छोटे-छोटे इस टाइप के पॉट में भी लगा सकते हैं। तो मैंने इसको इस टाइप के पॉट में लगाया है। तो वन बाय वन मैं आपके साथ में शेयर करूंगी कि इसको किस किस तरीके से हम लगाते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगी इसकी मिट्टी की। तो इसको बालू मिट्टी में लगाया जाता है। वैसे तो बालू मिट्टी मतलब आधी मिट्टी और आधी रेत, तो बालू मिट्टी में इसको लगाया जाता है। आप नॉर्मल मिट्टी में भी लगा सकते हैं। तो ये दोनों ही तरीके से ग्रो हो जाता है। और आप इसको छोटी-छोटी कटिंग भी लगाएंगे। अगर आपने मान लीजिए इतनी सी कटिंग भी लगाई है तो भी ये ग्रो हो जाता है। ये बहुत ही आसानी से ग्रो होने वाला प्लांट है। इसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है। तो जो वर्किंग लोग हैं या जो प्लांट्स की बहुत ज़्यादा केयर नहीं कर सकते हैं तो वो इसको एक बार ही लगा दे और ये अपने आप ग्रो हो जाता है।
इसकी सबसे ज़्यादा अच्छा टाइम है ग्रोथ का। वैसे अगर आप इसकी कटिंग, क्योंकि ये कटिंग से भी हो जाता है, ज़रूरी नहीं है कि आप नर्सरी से पौधे को ख़रीद करके ही लगाएं, क्योंकि आप नर्सरी से ख़रीद करके लगाएंगे तो ये काफ़ी महंगे महंगे मिलते हैं। अगर आपको कहीं पर इसकी छोटी सी कटिंग भी मिल जाए, इतनी सी कटिंग भी मिल जाए तो आप उसको लगा लें, ये उसमें भी ग्रो हो जाता है। लेकिन सबसे बेस्ट टाइम होता है कि बरसातों में प्लांट्स बहुत जल्दी ग्रो करते हैं, तो अगर आप बरसात में लगाएंगे तो ये बहुत जल्दी ग्रो होगा। वैसे अभी भी आप इसको लगा सकते हैं, अभी भी ग्रो करेगा, तो आप इसको कभी भी ग्रो करें, ये आसानी से ग्रो हो जाता है। दूसरी चीज़ ये, ये तो रही थी इसकी बात मिट्टी की और कटिंग से लगाने की, और अभी मैं बात करती हूँ इसके पानी की। तो पानी इसमें हमें बहुत ज़्यादा पानी इसको नहीं चाहिए होता है, क्योंकि ये बहुत ही हार्डी प्लांट है, तो कम पानी में भी ग्रो होता है, बल्कि कम पानी में ही अच्छे से ग्रो होता है। अगर आप इसको बहुत ज़्यादा पानी देंगे तो ये ग्रो नहीं होता है। तो क्या होता है कि इसकी पत्तियां जो होती हैं, अगर आप बहुत ज़्यादा पानी देंगे तो इसकी पत्तियां सूख सूख करके और आधी यहाँ से साइड से पहले मुड़ जाती हैं, सूख जाती हैं और फिर उसके बाद में झड़ जाती हैं। तो झड़ने के बाद में ये काफ़ी ख़राब लगता है, तो इसलिए इसको थोड़ा कम पानी दें। कम पानी का मतलब है कि जब इसकी मिट्टी आपको लगे कि ये सूख गई है मिट्टी, तब आप इसमें पानी दे दें। वो भी बहुत थोड़ा-थोड़ा सा पानी चाहिए होता है, लेकिन बहुत ज़्यादा सूखा भी नहीं रखना है इसको। और अगर आप इसको इस तरीके से इंडोर में रख रहे हैं, क्योंकि मैंने इसको सेमी शेड में रखा है, मैंने इसको इंडोर भी नहीं रखा है, आउटडोर रखा हुआ है, लेकिन मैंने इसको सेमी शेड में रखा है। तो अगर आप इसको इंडोर रख रहे हैं तो भी आ, पूरे दिन में एक घंटे की धूप सेमी शेड में, मतलब ऐसी जगह रखिएगा जहाँ पर धूप की रोशनी थोड़ी बहुत आती हो। मान लीजिए आपने विंडो वगैरह में रखा है तो वहाँ पर एक डेढ़ घंटे की धूप अगर आती है, डायरेक्ट धूप इसको आप अगर मान लीजिए अभी आपने लगाया है तो इसको कम से कम एक हफ्ते तक आप इसको डायरेक्ट धूप ना दें, सेमी शेड में रखें, क्योंकि बहुत ज़्यादा धूप में भी रखने पर इसके पत्ते जल जाते हैं और बिल्कुल ठंड में रखेंगे आप तभी भी ये प्लांट बिल्कुल ग्रो नहीं करेगा। तो आप ऐसी जगह रखिए जहाँ पे एक से डेढ़ घंटे की धूप आती हो, तो ये बहुत अच्छे से ग्रो होता है और ये अपने आप ही फैलता चला जाता है। अगर आप इसको बोनसाई बनाना चाहते हैं तो किसी भी छोटे से उसमें लगा दें तो ये अपने आप उस हिसाब से होगा। फिर इसकी कटिंग कर करके, जैसे मैंने इसमें लगाया है तो ये एज ए बोनसाई मैंने लगाया है, इसकी कटिंग को अगर मैं यहाँ पर भी लगा दूँ तो ये इसी के अंदर पूरा अच्छे से फैल जाएगा। तो अगर मैं बात करूँ इसके फर्टिलाइज़र की, तो इसको बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की भी ज़रूरत नहीं है। जो भी मैंने आपको ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र बताए हैं, तो हालांकि अभी तो इसको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैंने अभी आ, कुछ टाइम पहले पंद्रह बीस दिन पहले इसको मैंने प्लांट किया था। तो अगर जैसे हम आपने अभी प्लांट किया है तो कम से कम पंद्रह से बीस दिन के बाद में इसमें अभी फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपने इसको किसी बड़े गमले में लगाया है तो आप इसके अंदर एनपीके दे सकते हैं। एनपीके भी अगर आप देते हैं तो एक चम्मच एनपीके दे और वो भी आप ये इस साइड में किनारे किनारे दे, रूट्स में नहीं जाना चाहिए क्योंकि रूट्स में एकदम से जाएगा तो अभी ये बहुत ही डेलिकेट सा है मेरा प्लांट, तो इस वजह से आप इसकी रूट्स में ना दे। ये बहुत ही छोटा सा प्लांट पॉट है तो इसमें तो बहुत थोड़ा सा चाहिए, आप हाफ टी स्पून इसको दे सकते हैं। बाकी अगर आपने 10 इंची के गमले में लगाया है तो आप महीने में एक बार एनपीके इस पे दे सकते हैं। और ये प्लांट आप देख सकते हैं पानी ही होता है इसके अंदर, मेन तो पानी भरा होता है, इसकी वजह से बहुत सुंदर लगता है क्योंकि मोटी-मोटी पत्तियां हैं, देखने में भी बहुत ही प्यारा प्लांट लगता है। तो इसको इस बार आप अपने गार्डन में या अपने घर में इसको ज़रूर लगाएं, थोड़ी सी भी जगह में आ जाता है, देखने में जितना सुंदर लगता है ये उस चाइनीज़ vastu के अनुसार उतने ही इसके गुण हैं। और आप चाहें तो इसके अंदर एक चीज़ और भी कर सकते हैं, जैसे अगर आपने बोनसाई बनाया है तो इसमें आपने जगह-जगह थोड़े से कलरफुल स्टोन्स वगैरह भी लगा सकते हैं, लाफिंग बुद्धा की भी लगा सकते हैं, एक स्टैचू वगैरह लाफिंग बुद्धा की मूर्ति भी लगा सकते हैं, तो वो भी देखने में काफ़ी सुंदर लगेगा, थोड़ा कलरफुल सा भी लगेगा। तो आप इसको एज ए डेकोरेशन पीस भी अपने घर में लगा सकते हैं। लेकिन बस अगर आप इंडोर रख रहे हैं तो इसी चीज़ का ध्यान रखें कि थोड़ा सा पानी का और धूप का थोड़ा ध्यान रखें। पानी तो इसको बहुत ही कम चाहिए होता है, तो आप 2 से 3 दिन में आप इसको पानी दे सकते हैं। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो और ये जानकारी पसंद आई होगी। आपको कितनी हेल्पफुल लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। मिलती हूँ आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।